तो गाइज़ आज के इस वीडियो में हम कुछ कॉमन या फिर कुछ सिंपल वर्ड्स को रिप्लेस करने के लिए कुछ एडवांस्ड वर्ड्स के बारे में बात करेंगे। So stay with me, my name is Nick and let's get going.
Intrude.
जैसे कोई पर्सन है वो आसानी से चिढ़ जाता है या फिर उसे आसानी से गुस्सा आ जाता है या फिर आप बोल सकते हैं कि वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा है, तो इसके लिए हमारे पास एक सिंपल वर्ड है इरिटेबल, लेकिन इसको हम रिप्लेस कर सकते हैं इस वर्ड से पीविश। पीविश इसका मतलब यही होता है कि आसानी से चिढ़ जाने वाला या फिर चिड़चिड़ा। जैसे अगर एग्जांपल के बारे में बात करें, he is peevish, there is only the reason why he has no friends. इसका मतलब ये है कि वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा है या फिर आसानी से चिढ़ जाने वाला है, यही एक कारण है कि उसके पास कोई भी दोस्त नहीं है। एक और एग्जाम्पल है, can't you be happy, you always give peevish expressions. इसका मतलब ये है कि क्या तुम खुश नहीं रह सकते, तुम्हारे जो हाव भाव रहते हैं वो हमेशा चिड़चिड़े रहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है Indefatigable. इसका मतलब होता है कुछ पाने के लिए हमेशा काम करने वाला या फिर हार ना मानने वाला, या फिर आप बोल सकते हैं कि हमेशा ये सोचने वाला कि मुझे ये करना है तो करना है, चाहे कितना भी मैं थक जाऊं। तो सिंपल लैंग्वेज में तो हम बोल देते हैं एनर्जेटिक, तो इसके लिए रिप्लेस करने के लिए हमारे पास वर्ड है Indefatigable. तो चलिए एग्जांपल्स लेते हैं। जैसे एक सिचुएशन है, जैसे किसी का वेट बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है या फिर उसकी बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट है, तो आप उसे बोल सकते हो you need to be an indefatigable to lose your weight. इसका मतलब ये है कि तुम्हें अपने वेट को कम करने के लिए, तुम्हें अपने वजन को कम करने के लिए Indefatigable बनना ज़रूरी है। मतलब एक ऐसा पर्सन बनने की ज़रूरत है जो कुछ पाने के लिए हमेशा काम करता है या फिर कभी हार नहीं मानता है। जैसे एक और एग्जांपल है, you should do exercises to keep yourself indefatigable. इसका मतलब ये है कि तुम्हें अपने आप को चुस्त बनाने के लिए एक्सरसाइजेस करनी चाहिए। नेक्स्ट सिंपल वर्ड है हमारा बैक बाइट। इसका मतलब होता है पीठ पीछे बुराई करना या फिर पीठ पीछे बुरा भला कहना। तो इसको रिप्लेस करने के लिए हमारे पास वर्ड है Bad-mouth. तो इसका भी मतलब यही होता है कि पीठ पीछे बुराई करना या फिर पीठ पीछे बुरा भला कहना। तो जैसे एग्जांपल है, जैसे एक सिचुएशन है, आपका कोई फ्रेंड है या फिर आपका कोई रिलेटिव है, तो आपके सामने किसी की हमेशा बुराई करता रहता है, तो आप उसे बोल सकते हो stop bad mouthing him all the time. इसका मतलब ये है कि हमेशा उसकी पीठ पीछे बुराई करना बंद करो या फिर उसे बुरा भला कहना बंद करो। एक और एग्जांपल है, I don't like your habit of bad mouthing. इसका मतलब ये है कि मुझे तुम्हारी पीठ पीछे बुराई करने की आदत अच्छी नहीं लगती। नेक्स्ट कॉमन वर्ड है हमारा ट्रस्टवर्दी। इसका मतलब होता है भरोसेमंद या फिर विश्वसनीय, मतलब किसी पर आसानी से भरोसा किया जा सकता है।
तो इसको रिप्लेस करने के लिए हमारे पास एक वर्ड है Steadfast. Steadfast इसका भी मतलब यही है कि कोई वफादार है या फिर किसी पर आसानी से भरोसा किया जा सकता है, विश्वसनीय है। जैसे एग्जांपल है I have only steadfast friends. इसका मतलब ये है कि मेरे पास केवल ऐसे दोस्त हैं जिन पर आसानी से भरोसा किया जा सकता है या फिर बहुत ज़्यादा विश्वसनीय हैं। एक और एग्जाम्पल है he is responsible and steadfast person. इसका मतलब ये है कि वो एक जिम्मेदार इंसान है और वफादार है, मतलब उस पर आसानी से भरोसा किया जा सकता है। He is responsible and steadfast person. Next word है हमारा रेस्ट। इसका मतलब होता है आराम करना या फिर विश्राम करना। तो इसको रिप्लेस करने के लिए हमारे पास वर्ड है Repose. Repose इसका भी मतलब यही होता है कि आराम फरमाना या फिर विश्राम करना। फॉर एग्जांपल, जैसे एक सिचुएशन है, कोई पर्सन है वो बहुत देर से काम कर रहा है और बहुत ज़्यादा थका हुआ लग रहा है, तो आप उसे बोल सकते हो you are looking so tired, you need to repose for a while. इसका मतलब ये है कि तुम बहुत ज़्यादा थके हुए लग रहे हो, तुम्हें थोड़ी देर के लिए आराम कर लेना चाहिए या फिर आराम फरमाना चाहिए। एक और एग्जाम्पल है I am reposing on sofa while watching movie. इसका मतलब ये है कि मैं मूवी देखते समय सोफे पर आराम फरमा रहा हूँ। I am reposing on sofa while watching movie. Next word है प्लेजेंट। इसका मतलब होता है जैसे कोई चीज़ है वो बहुत ज़्यादा सुहावनी है या फिर आनंददायक है या फिर सुखद है, तो इसको हम इस सेंस में यूज़ कर सकते हैं। लेकिन इसको रिप्लेस करने के लिए हमारे पास एक वर्ड है बामी। इसका भी मतलब यही है कोई चीज़ है आनंददायक है, सुखद है या फिर मनोहर है। For example, what a balmy day today, let's plan to hang out on beach. इसका मतलब ये है कि आज क्या सुहावना दिन है या फिर आज क्या सुखद दिन है, चलिए बीच पर कुछ समय बिताने का प्लान करते हैं या फिर विचार करते हैं या फिर योजना बनाते हैं। What a balmy day today, let's plan to hang out on beach. एक और एग्जाम्पल है it's really a balmy surprise to me. इसका मतलब ये है कि ये सच में मेरे लिए एक सुखद या फिर मनोहर उपहार है। It's really a balmy surprise to me. Next word है हमारा हार्ड। इसको अगर हम एज एन एडजेक्टिव यूज़ करते हैं तो इसका मतलब होता है कोई चीज़ है वो कठोर है या फिर कठिन है। तो इसके लिए हमारे पास एक वर्ड है Challenging. इसका मतलब ये होता है कि कोई चीज़ है वो चुनौतीपूर्ण है या फिर कठिन है या फिर जोखिम भरी है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे एक सिचुएशन है, जैसे आपके सामने एक ऐसी सिचुएशन आ गई जिसका सामना करना कठिन है या फिर चुनौतीपूर्ण है, तो आप इसे ऐसे बोल सकते हो it's really a challenging situation to deal with. इसका मतलब ये है कि ये सच में एक ऐसी स्थिति है जिसका सामना करना कठिन है या फिर जिससे निपटना चुनौतीपूर्ण है। It's really a challenging situation to deal with.
एक और एग्जांपल है, Corona time was a challenging for us. इसका मतलब ये है कि जो कोरोना टाइम था वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा चुनौतीपूर्ण था या फिर कठिन था। नेक्स्ट वर्ड है हमारा लॉन्ग लास्टिंग। इसको हम उस सेंस में यूज़ करते हैं जैसे कोई चीज़ है वो लंबे समय तक चलने वाली है या फिर अच्छी टिकाऊ है। तो इसको रिप्लेस करने के लिए हमारे पास वर्ड है Enduring. जैसे आपके सामने एक सिचुएशन है, आपके सामने कोई कपल है या फिर आप किसी कपल के बारे में बात कर रहे हो कि इनका जो रिलेशनशिप है, इनका जो रिश्ता है वो बहुत लंबे समय तक चलेगा। मतलब आप सिंपली ये कहना चाह रहे हो कि वे एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं, इनका रिश्ता बहुत लंबे समय से चलता हुआ आ रहा है और लंबे समय तक चलेगा, मतलब हमेशा चलता ही रहेगा। तो इसके लिए आप बोल सकते हैं they have got enduring relationship. इसका मतलब ये है कि उनका जो रिश्ता है बहुत लंबे समय तक चलने वाला है। एक और एग्जांपल है, I can never forget my enduring time spent with my friends. इसका मतलब ये है कि मेरे दोस्तों के साथ बिताया हुआ एक ऐसा समय जो लंबे समय से चलता हुआ आ रहा है या फिर जो आगे चलता रहेगा, मैं इसे कभी नहीं भूल सकता। I can never forget my enduring time spent with my friends. Next word है इंटरफियर। इसका मतलब होता है किसी के बीच में दखल देना या फिर किसी के बीच में हस्तक्षेप करना। तो इसको रिप्लेस करने के लिए वर्ड है intrude. Intrude इसका भी मतलब यही होता है कि दखल देना या फिर हस्तक्षेप करना। जैसे एग्जांपल है, you have no right to intrude into my personal relationship. इसका मतलब ये है कि तुम्हें मेरे व्यक्तिगत संबंध में दखल देने का कोई भी अधिकार नहीं है। एक और एग्जांपल है, I didn't mean to intrude into your life. इसका मतलब ये है कि तुम्हारी ज़िंदगी में हस्तक्षेप करने का मेरा कोई भी मतलब नहीं था या फिर कोई भी इरादा नहीं था। I didn't mean to intrude into your life. Next word है हमारा रिस्की। इसका मतलब होता है खतरनाक या फिर जोखिम भरा। तो इसको रिप्लेस कर सकते हैं आप Perilous वर्ड से। Perilous. जैसे एक सिचुएशन है, जैसे कोई कार चलाना सीख रहा है, उसके बगल में कोई भी ट्रेनर नहीं बैठा है या फिर कोई भी पर्सन नहीं बैठा है, तो आप उससे बोल सकते हैं learning how to drive a car without trainer is really perilous. इसका मतलब ये है कि बिना ट्रेनर के कार चलाना सीखना ये सच में एक जोखिम भरा है या फिर ख़तरनाक है। जैसे एक और सिचुएशन है, जैसे आप बाइक पर किसी के साथ बैठे हो और वो बाइक चलाते समय बहुत जल्दी कर रहा है, कभी इधर से निकाल रहा है, कभी उधर से निकाल रहा है, तो आप उससे बोल सकते हो it's perilous to be in hurry while riding bike. इसका मतलब ये है कि बाइक चलाते समय जल्दबाजी में होना ये सच में जोखिम भरा है। It's perilous to be in hurry while riding bike. So that's it guys for this video. I hope आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया जरूर सीखने के लिए मिला होगा। तो गाइस आपके लिए होमवर्क है, आपके सामने दो वर्ड्स हैं, Repose एंड Indefatigable. इन दोनों वर्ड्स को मैंने इसी वीडियो में लिया है, तो इन दोनों के ऊपर अपने खुद के एक एक सेंटेंस बनाकर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching this video guys, see you in the next video. जय हिंद, जय भारत।